Good morning everyone. Today we read chapter 4th संज्ञा Noun. इन चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। नैना रस्सी कूद रही है। कौन कूद रही है रस्सी? नैना। नैना एक लड़की का नाम है। ये Noun है, संज्ञा है। चार मीनार हैदराबाद में है। चार मीनार ये एक मॉन्यूमेंट का नाम है और हैदराबाद एक सिटी का नाम है, तो ये भी संज्ञा Noun कहलाएगा। बिल्ली कुर्सी पर बैठी है। बिल्ली भी संज्ञा है, ये भी Noun कहलाएगा। कुर्सी, कुर्सी भी एक Noun है, ये भी संज्ञा कहलाएगा। बगीचे में झूले लगे हैं। बगीचा, बगीचा गार्डन, ये भी Noun कहलाएगा और झूला, झूला भी Noun कहलाएगा। इन वाक्यों में आए सभी रंगीन शब्द नाम हैं, जैसे नैना व्यक्ति का नाम है, बिल्ली प्राणी का नाम है, चार मीनार, हैदराबाद और बगीचा ये जगह का नाम है, रस्सी, कुर्सी, झूले ये वस्तु के नाम हैं। तो नाम वाले शब्दों को ही हम संज्ञा कहते हैं। इन डिटेल, अगर डिटेल में बोला जाए तो किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट पेज देखिए, पेज नंबर ट्वेंटी। नाम कई तरह के होते हैं। आइए कुछ अन्य संज्ञा शब्दों को जानें, जैसे व्यक्तियों के नाम। व्यक्तियों के नाम में माँ आ सकता है नाम, संचिता किसी लड़की का नाम आ सकता है, अमन किसी लड़के का नाम आ सकता है। तो माँ, पिता ऐसा बोला जाए या किसी लड़के या लड़की का नाम आए तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है, व्यक्तियों में आता है वो।
वस्तुओं के नाम में जैसे मेज, कंप्यूटर, पेंसिल, ये वस्तुओं के नाम हैं, ये संज्ञा में आएँगे। जगहों के नाम जैसे लाल किला, बाजार या विद्यालय, ये जगहों के नाम हैं, ये भी संज्ञा में आएँगे। पशु पक्षियों के नाम जैसे कि शेर, मोर, हाथी, ये भी संज्ञा में आएँगे। अब देखिए पेज नंबर ट्वेंटी वन। त्योहारों के नाम जैसे दीपावली, ओणम, क्रिसमस, ये भी संज्ञा में आएँगे। दिनों के नाम जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, दिनों के नाम भी संज्ञा में आएँगे। महीनों के नाम जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, महीनों के नाम भी संज्ञा में आएँगे। नदियों के नाम जैसे गंगा, यमुना, गोदावरी, सतलुज, नर्मदा, ये भी नदियों के नाम संज्ञा में आएँगे। अब तक हमने सीखा है, क्या सीखा? हर व्यक्ति, प्राणी, वस्तु या जगह का एक नाम होता है और उस नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं। ओके, एक्सरसाइज देखिए। चित्र देखकर सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। जैसे कार, कार बनी हुई है, ये प्राणी है, वस्तु है या जगह का नाम है? ये वस्तु है। Next page, page number twenty two. जो लड़का बना है वो व्यक्ति में आएगा या जगह में या वस्तु में? ये व्यक्ति में आएगा, क्योंकि लड़का, लड़के का कोई नाम भी हो सकता है, अमन, धीरज, तो ये नाम व्यक्ति में आएँगे।
नेक्स्ट है अस्पताल। अस्पताल बना हुआ है, ये जगह में आएगा, व्यक्ति में आएगा या वस्तु में आएगा? यस, ये जगह में आएगा, ये एक जगह है। नेक्स्ट जो एक्टिविटी है आपको करनी है, नाम लिखना है अपने माता पिता का नाम। तो फर्स्ट वाले ब्लैंक में आप अपने माता का नाम लिखेंगे यहाँ, और यहाँ लिखेंगे अपने पिता का नाम। अपने दो मित्रों के नाम लिखिए। आपके जो भी दो अच्छे मित्र हों उनके आप नाम लिखिएगा। एक मित्र का नाम यहाँ और एक मित्र का नाम यहाँ। ओके, नेक्स्ट आता है दो फलों के नाम। तो दो फलों के नाम में आप आम लिख सकते हैं और अनार। इसके अलावा भी जो दो फल आपको अच्छे लगते हैं आप वो लिख सकते हैं। दो फूलों के नाम लिखना है, जैसे कि मैंने लिखा है गुलाब और गेंदा। दो शहरों के नाम, जैसे भोपाल और ग्वालियर। दो सब्जियों के नाम, जैसे आलू, टमाटर। अपने बस्ते में रखने वाली दो चीज़ों के नाम, जैसे किताब और कॉपी। आप इनके अलावा भी लिख सकते हैं, बस आपका आंसर सही होना चाहिए। चित्र देखकर <clears throat> वाक्य पूरे कीजिए। जैसे पहला चित्र बता बना है पतंग का, तो खाली स्थान उड़ रही है। क्या उड़ रही है? पतंग। फल वाला खाली स्थान बेच रहा है। फल वाला क्या बेच रहा है? फल, क्योंकि वो फल रखे हुए हैं। अभिनव खाली स्थान बना रहा है। अभिनव क्या बना रहा है? पेंटिंग। खाली स्थान पेड़ पर बैठा है। कौन बैठा है पेड़ पर? बंदर। आइए कुछ करें। जो भी खिलौना आपको अच्छा लगता है उसका नाम लिखकर यहाँ चित्र बनाना है उस खिलौने का और उसमें रंग भरना है। आपको इसमें चित्र बनाना है अपने खिलौने का जो आपको सबसे अच्छा लगता है, उसका नाम लिखना है और उसमें रंग भरना है। This is your homework. Now activity time. अंतर ढूंढिए। Page number twenty four.
नीचे दिए दोनों चित्रों को ध्यान से देखिए। एक चित्र ये है ऊपर और एक चित्र नीचे, ठीक है। दूसरे चित्र में तीन तीन चीजें छूट गई हैं, उन्हें पूरा कीजिए और रंग भरिए। तो देखिए, दूसरे चित्र में चीज़ें छूटी हुई हैं, तीन चीज़ें, जैसे कि मैं एक में आपको बताती हूँ और बाकी में आप करिएगा। जैसे कि देखिएगा, ये फ्लावर है सेकंड वाले में, तो आप देख रहे हैं कि ये वाला जो फूल है, ये वाला, ये पूरा बना है और नीचे देखिए ये नहीं बना हुआ है, ये नहीं बना है इसमें, तो आप बनाइएगा, ठीक। वैसे ही ये देखिए, ये पत्ती बनी हुई है, इसमें लाइन खिंची है बीच में, पर इस पत्ती में लाइन नहीं खिंची हुई है, ठीक है। तो ऐसे आपको तीन अंतर ढूंढने हैं, नीचे वाले तीनों चित्रों में तीन तीन अंतर ढूंढने हैं और फिर आपको सा, सारे चित्रों में रंग भरना है। Okay, this is your homework.